जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका examPar यूट्यूब चैनल में। आज की क्लास में आप सभी के लिए लेकर आए हैं पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र जी का जीवन परिचय। तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। रोज आप सभी के लिए क्लास लाई जाती है रात्रि में 10 बजे। इस पीडीएफ में 215 कवियों का संपूर्ण जीवन परिचय आप सभी के लिए मिल जाएगा। ये पीडीएफ <coughs> आप सभी के लिए अभी मात्र जो है दो सौ रुपये में मिलेगी। जिनके लिए परचेस करना है नंबर स्क्रीन पर चल रहा है nine three double nine double five three nine double six पर आप संपर्क करिएगा। पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र जी से संबंधित पहला क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनका जन्म कब हुआ है। पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र जी का जन्म कब हुआ है? अठारह सौ इक्यानबे, अठारह सौ संतानबे, अठारह सौ निन्यानबे या उन्नीस सौ ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर एक यहाँ पर दिया गया है और एक में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र जी का जन्म हुआ है कब? उन्नीस सौ ईस्वी में। उन्नीस सौ यहाँ पर सही आंसर होगा। डी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र जी का जन्म कहाँ पर हुआ है? क्वेश्चन नंबर दो यहाँ पर दिया गया है। इनका जन्म बेनीपुरी गांव मुजफ्फरपुर बिहार में, भयाना ग्वालियर मध्य प्रदेश में, कोसानी गांव अल्मोड़ा उत्तराखंड में या चुनार गांव मिर्जापुर उत्तर प्रदेश में। पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र जी का जन्म कहाँ हुआ है? उन्नीस सौ ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। कहाँ पर? आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर डी चुनार गांव मिर्जापुर उत्तर प्रदेश में। डी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर तीन दिया गया है। पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र जेल में रहते हुए किस नाम से रचनाएं लिखते थे? जेल में रहते हुए आदम नाम से, अष्टाचक्र, कलाधार, कलाधर या फिर उग्र नाम से। तीन में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। <coughs> तीन में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र जेल में रहते हुए किस नाम से रचनाएं लिखते थे, ये बताना है। तो आप सभी का सही आंसर है अष्टाचक्र। अष्टाचक्र आप सभी का यहाँ पर बी वाला विकल्प यहाँ पर सही आंसर है। अष्टाचक्र यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, किन कहानियों के कारण पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र को जेल जाना पड़ा था? निहालिस्ट या फिर खुदाराम और रुपया बुढ़ापा, उसकी माँ और रुपया या उपर्युक्त सभी। क्वेश्चन नंबर चार में आप सभी के लिए यहाँ पर बताना है किन कहानियों के कारण पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र जी को जेल जाना पड़ा था। क्वेश्चन नंबर चार में सही आंसर आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर बी रुपया और बुढ़ापा। रुपया और बुढ़ापा आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर दो जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर पांच है, पांच में आप सभी के लिए यहाँ पर क्या चयन करना है, पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र की कौन सी कहानी प्रथम राजनीतिक कहानी मानी जाती है। पांच में यहाँ पर चयन करना है दिल्ली की बात या फिर कालकोठरी, उसकी माँ या फिर निहालिस्ट। पांच में आप सभी के लिए यहाँ पर बताना है पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र की कौन सी कहानी प्रथम राजनीतिक कहानी मानी जाती है। ये आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है उसकी माँ। विकल्प आप सभी का यहाँ पर जो सी है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। सी वाला विकल्प यहाँ पर सही आंसर है। ये प्रथम राजनीतिक कहानी मानी जाती है उग्र जी की। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, पत्रात्मक शैली में लिखा गया हिंदी का प्रथम उपन्यास कौन सा है। पत्रात्मक शैली में लिखा गया हिंदी का प्रथम उपन्यास सरकार तुम्हारी आंखों में, फागुन के दिन चार, दिल्ली का दलाल या चंद हसीनों के खतूत। क्वेश्चन नंबर छह में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। छह में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा। पत्रात्मक शैली में लिखा गया हिंदी का प्रथम उपन्यास कौन सा माना जाता है। छह में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा चंद हसीनों के खतूत। आप सभी का यहाँ पर डी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर चार आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया है, क्वेश्चन नंबर सात है, पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र का प्रथम उपन्यास कौन सा है। क्वेश्चन नंबर सात में आप सभी के लिए बताना है घंटा, शराबी, जीजाजी, अमनुष्यानंद। सात का सही आंसर बताइएगा, पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र जी का प्रथम उपन्यास कौन सा है। ये आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर सात में विकल्प नंबर एक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। ये वाला विकल्प जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है घंटा, उनका यहाँ पर सही आंसर है। पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र जी का प्रथम उपन्यास माना जाता है। ये वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आठ दिया गया है। आठ में आप सभी के लिए बताना है चॉकलेट रचना की विधा क्या है, किस विधा की रचना है चॉकलेट। ये उपन्यास है, नाटक है, कहानी संग्रह है या फिर ये निबंध है। क्वेश्चन आप सभी का यहाँ पर दिया गया है आठ। लवली जी, अंश जी, तनु जी, प्रमोद जी, कौन सा विकल्प यहाँ पर सही आंसर होगा आठ में। चॉकलेट रचना की विधा बताना है, किस विधा की रचना मानी जाती है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है कहानी संग्रह है। कहानी संग्रह आप सभी का यहाँ पर सी वाला विकल्प यहाँ पर सही आंसर है। कहानी संग्रह जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया है पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र के आत्मकथा आप सभी के लिए बताने अपनी खबर, सिंहावलोकन, मेरा जीवन प्रवाह, मेरा अतीत। नौ में यहाँ पर सही आंसर चयन करिएगा। पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र के आत्मकथा आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है।
कौन सी मानी जाती है ये आप सभी के लिए यहाँ पर बताना है सावित्री जी। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है अपनी खबर। अपन याद किया था ना कि अपनी खबर सुनकर लोग उग्र हो जाते हैं, तो उग्र जी की रचना मानी जाती है अपनी खबर। विकल्प नंबर एक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दस यहाँ पर दिया गया है। दसवां क्वेश्चन है पांडे बेचन शर्मा उग्र का खंड काव्य आप सभी के लिए बताना है। ध्रुव धारण है, शराबी है, जीजा जी या फिर मनुष्यानंद। दस का सही आंसर चयन करिएगा, कौन सा विकल्प यहाँ पर सही आंसर है। पांडे बेचन शर्मा उग्र का खंडकाव्य कौन सा है? दस में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, तो दस में आप सभी का सही आंसर होगा वह माना जाता है ध्रुव धारण। ये वाला विकल्प यहाँ पर सही आंसर है ध्रुव धारण। जिन्होंने भी विकल्प नंबर एक चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है ध्रुव धारण। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर ग्यारह दिया, पांडे बेचन शर्मा उग्र के किस कहानी संग्रह को अंग्रेज सरकार द्वारा जब्त कर लिया गया था? दोजख की आग, चॉकलेट, चिंगारियां या फिर निर्लज्जा। ग्यारह में आप सभी के लिए यहाँ पर बताना है पांडे बेचन शर्मा उग्र के किस कहानी संग्रह को अंग्रेज सरकार द्वारा जब्त कर लिया गया था। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर ग्यारह में चिंगारियां यहाँ पर सही आंसर है। चिंगारियां जो रचना है उग्र जी की रचना मानी जाती है और इसको, इस कहानी संग्रह को अंग्रेज सरकार द्वारा जब्त कर लिया गया था। विकल्प आप सभी का यहाँ पर सी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर दिया गया है बारहवां क्वेश्चन है, पांडे बेचन शर्मा उग्र की कहानी उसकी मां को किस आलोचक की हिंदी की प्रथम जो है राजनीतिक कहानी माना है? किस आलोचक ने ये बताना है। नंद दुलारे वाजपेयी, नामवर सिंह, डॉक्टर नगेंद्र या फिर रामकुमार वर्मा। क्या होगा सही आंसर? उसकी माँ, ये कहानी है पांडे बेचन शर्मा उग्र जी की, और किस आलोचक ने हिंदी की प्रथम राजनीतिक कहानी माना इसके लिए? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है नंद दुलारे वाजपेयी ने। विकल्प नंबर एक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है नंद दुलारे वाजपेयी यहाँ पर सही आंसर होंगे। ये वाला विकल्प यहाँ पर आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर तेरह दिया गया है। तेरह में आप सभी के लिए यहाँ पर बताने क्या दिया गया। क्वेश्चन नंबर तेरह, पांडे बेचन शर्मा उग्र के उपन्यासों का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम बताना है। तेरह में यहाँ पर उपन्यास दिए गए हैं चंद हसीनों के करतूत, दिल्ली का दलाल और घंटा, ये तीन उपन्यास यहाँ पर दिए गए हैं। और कुमुद जी, कुलदीप जी आप सभी के लिए बताना है कि प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम कौन सा है, वह विकल्प यहाँ पर चयन करना है।
तेरह में तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। सबसे पहले घंटा, चंद हसीनों के खतूत और दिल्ली का दलाल, ये वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। ये वाला विकल्प जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर दिया गया है चौदहवा क्वेश्चन है, पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र के कहानी संग्रहों का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम सही विकल्प आप सभी के लिए चौदह में बताना है। बताइए देवकरण जी, कौन सा विकल्प यहाँ पर सही आंसर होगा? पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र जी के यहाँ पर कहानी संग्रह दिए गए हैं और प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम चयन करना है चौदह में। शैतान मंडली, चॉकलेट, चिंगारियां, निर्लज्जा, तो आप सभी का सही आंसर सबसे पहले चॉकलेट, शैतान मंडली, चिंगारियां और निर्लज्जा, बी वाला विकल्प यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर दो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। दोजख की आग कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष बताइएगा पंद्रह में आप सभी का सही आंसर उन्नीस सौ तेईस, उन्नीस सौ छब्बीस, उन्नीस सौ उनतीस, उन्नीस सौ बाईस। पंद्रह में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। पंद्रह में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? दोजख की आगे कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष क्या है? पंद्रह में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर इसका प्रकाशन है उन्नीस सौ उनतीस आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। सी वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर होगा, उन्नीस सौ उनतीस यहाँ पर सही आंसर है। पंजाब की महारानी कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष बताइएगा। नीलम जी, सुनैना जी, श्रीकांत जी, आप सभी का सही आंसर होगा पंजाब के महारानी, ये क्या है? कहानी संग्रह माना जाता है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा सोलह में क्या है सही आंसर बताइएगा। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है और सोलह में आप सभी का सही आंसर होगा यहाँ पर उन्नीस सौ तैंतालीस आप सभी का यहाँ पर ए वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, उन्नीस सौ तैंतालीस आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, क्वेश्चन नंबर सत्रह है, घंटा ये उपन्यास विधा की रचना है और इसका प्रकाशन वर्ष क्या है? उन्नीस सौ चौबीस है, उन्नीस सौ छब्बीस, उन्नीस सौ उनतीस, उन्नीस सौ बाईस। सत्रह में सही आंसर चयन करिएगा। उपन्यास दिया गया घंटा और इसका प्रकाशन वर्ष बताना है तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर सत्रह में विकल्प नंबर एक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, उन्नीस सौ चौबीस आप सभी का सही आंसर होगा। उन्नीस सौ चौबीस जिन्होंने ए वाला विकल्प यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, क्वेश्चन नंबर अठारह है। अठारह में चंद हसीनों के खतूत उपन्यास का प्रकाशन वर्ष बताइएगा। चंद हसीनों के खतूत उन्नीस सौ तेईस है, उन्नीस सौ चौंतीस, उन्नीस सौ इकतालीस, उन्नीस सौ सत्ताईस, क्या है सही आंसर?
चंद हसीनों की खतूत उपन्यास का प्रकाशन वर्ष बताना है। क्वेश्चन नंबर अठारह यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का सही आंसर होगा अठारह में उन्नीस सौ सत्ताईस आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। कल्पना जी विकल्प आप सभी का यहाँ पर डी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर उन्नीस सौ सत्ताईस होगा, सही आंसर सी डी वाला विकल्प है। शराबी उपन्यास का प्रकाशन वर्ष बताइए। शराबी बताइए उनतीस में, उन्नीस में आपके लिए बताना है, उन्नीस सौ तेईस है, उन्नीस सौ तीस, उन्नीस सौ इकतालीस या उन्नीस सौ सत्ताईस। शराबी उपन्यास का प्रकाशन, शराबी जो है उग्र हो जाते हैं, शराबी उग्र हो जाते हैं, उग्र जी की रचना है पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र की, और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है ये तीस से उन्नीस सौ तेईस आप सभी का सही आंसर इसका जो है प्रकाशन माना जाता है। बी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर बीस है, पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र जी जो है इनका निधन कब हुआ है। बीस में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, कौन सा विकल्प आप सभी का सही आंसर है बताइएगा। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है। इनका जन्म उन्नीस सौ ईस्वी में जन्म हुआ था, पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र जी का उन्नीस सौ ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। कहाँ पर? चुनार गांव, मिर्जापुर, यूपी, उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। और इनका निधन कब हुआ है तो उन्नीस सौ सड़सठ आप सभी का डी वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। उन्नीस सौ सड़सठ आप सभी का सही आंसर, डी वाला जो विकल्प है वह सही आंसर है। तो इस प्रकार अपन ने पाण्डेय बेचन शर्मा उग्र जी का जीवन परिचय पढ़ा है। कल अपन पढ़ेंगे पंत जी को। सुमित्रा नंदन पंत जी का जीवन परिचय कल पढ़ना है। पंत जी का जन्म कब हुआ है आंसर कमेंट में बताइएगा। उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ इक्यानवे, अठारह सौ संतानवे, अठारह सौ निन्यानवे, उन्नीस सौ, ये चार विकल्प हैं, इनमें से आप सभी के लिए सही आंसर बताना है। ये पीडीएफ में दो सौ पंद्रह कवियों का संपूर्ण जीवन परिचय आप सभी के लिए मिल जाएगा। जिनके लिए पीडीएफ परचेस करना है तो आप संपर्क कर सकते हैं, नंबर स्क्रीन पर चल रहा है। दो सौ रुपये की ये पीडीएफ है जिसमें दो सौ पंद्रह कवियों का संपूर्ण जीवन परिचय मिलेगा। अगर आपके लिए hindi sahitya में तीन हज़ार प्रश्न की पीडीएफ परचेस करना है, टॉप तीन हज़ार प्रश्न की पीडीएफ मात्र सौ रुपये में मिल जाएगी। और अगर आपके लिए बुक मंगवाना है hindi sahitya में गद्य साहित्य, पद्य साहित्य, टॉपिक वाइज वस्तुनिष्ठ प्रश्न की बुक, हिंदी व्याकरण की बुक, ये चारों बुक आप सभी के लिए तेईस सौ रुपये में आपके घर पर ये बुक पहुंच जाएंगी। नंबर आपके लिए स्क्रीन पर चल रहा है, संपर्क करना। और ये दिया गया है number nine three double nine double five three nine double six, इस पर आपके लिए संपर्क करना है। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली क्लास में महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर के साथ। सुबह नौ बजकर दस मिनट पर जो क्लास होती है, रविशंकर जी, मोहित जी, सावित्री जी, आनंद जी, प्रिया जी, प्रमोद जी, लवली जी, श्रीकांत जी, अनंत जी, रीमा जी, पारुल जी, दिनेश जी, राहुल जी, नीलम जी, रविशंकर जी, कुलदीप जी, कंचन जी और कल्पना जी, मोहित जी, प्रिया जी, तनु जी, अंजलि जी, चार हज़ार बहत्तर और रीमा जी, पारुल जी, अनवी जी, सावित्री जी, कुमुद जी, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। रोज आप सभी के लिए निरंतर ये क्लासें लाई जाती हैं। अंजलि जी, आनंद जी, तो सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।